तो गुड मॉर्निंग दोस्तों, आई होप सब बहुत बढ़िया होंगे। और mission hundreds practice set one में आप सभी का मैं दिल से स्वागत करता हूँ दोस्तों। जो मिशन हंड्रेड्स हमने रखा हुआ है मैथ और साइंस में 2023 के लिए, उसका फर्स्ट प्रैक्टिस सेट आज हम सॉल्व करने वाले हैं। तो first problem in cyclic quadrilateral, cyclic quadrilateral का नाम है ए बी सी डी और उसका मेजर, उसके एंगल, एंगल का मेजरमेंट ये है बी सी और डी, और फाइंड द ऑल एंगल्स, मतलब ए के ए और बी सी और D, A B C D का हमको एंगल फाइंड आउट करना है। तो कैसे करेंगे? सबसे पहले हम साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल को समझने की कोशिश करते हैं। So what is the cyclic quadrilateral? तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का फंडा बहुत सिंपल है। कैसे करते हैं हम? जैसे मान लीजिए एक सर्कल निकाल लीजिए, एक सर्कल निकाल लिया और सर्कल के ऊपर कोई भी चार पॉइंट ले लीजिए। ये फर्स्ट पॉइंट, ये यहाँ पे बी ले लिया मैंने, यहाँ पे मैंने सी लिया और यहाँ पे डी, कोई भी कहीं पे भी चार पॉइंट ले लीजिए और चार पॉइंट को ज्वाइन कर दीजिए, इस तरह से ज्वाइन कर दीजिए, इसे सिक्वेंसली ज्वाइन कर दीजिए इस तरह से। और ज्वाइन करने के बाद जो क्वाड्रिलेटरल बनता है उसे हम साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल कहते हैं। मतलब A B C D is a cyclic quadrilateral. इतना आपको समझ में आ गया? मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ। सर्कल के ऊपर कोई भी चार पॉइंट को ज्वाइन करने के बाद जो क्वाड्रिलेटरल जनरेट होता है उसे हम साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल कहते हैं। ये हो गया डेफिनेशन। अभी हम सीक्रेट जानेंगे। सीक्रेट साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का सबसे बड़ा सीक्रेट क्या है कि उसके अपोजिट एंगल्स, ये अपोजिट एंगल्स कैसे होते हैं? ये सप्लीमेंट्री होते हैं। मतलब ये इसी के साथ ये एंगल की एडिशन कितनी होती है? 180 डिग्री होती है। इसका मतलब अपोजिट एंगल्स आर सप्लीमेंट्री। हम यहाँ पे लिख देते हैं तो क्या होगा, इतना आपको समझ में आ गया। चलो मैं यहाँ पे कर देता हूँ, ए बी सी डी या साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। चलो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ quadrilateral A B C D is a is a cyclic is a cyclic quadrilateral, cyclic quadrilateral, ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। देयरफॉर अब cyclic A B C D cyclic quadrilateral है तो इसके opposite angles are supplementary. Opposite angle are supplementary का मतलब क्या होता है कि एंगल ए और एंगल सी की इसके एडिशन कितनी होगी? 180 डिग्री होगी। तो सेम वे एंगल बी और एंगल डी की एडिशन कितनी होगी? 180 डिग्री। हम यहाँ पे लिख देते हैं therefore, therefore opposite, opposite angle, opposite angles are supplementary, opposite angles are supplementary, supplementary. इसका मतलब क्या होता है हम समझने की कोशिश करें। अपोजिट एंगल, अपोजिट एंगल मतलब ये और सी के एडिशन कितनी? 180 डिग्री। तो angle A plus angle C is equal to 180 degree. अभी ए की वैल्यू हमको दी है, कितनी दी है यहाँ पे ये देख लीजिए, इसकी दी है कितनी है यहाँ पे, ट्वाइस एक्स प्लस फोर, ये होगी ए की वैल्यू। तो सेम वे प्लस बी कितना है हमारे, सॉरी सी कितना है हमारे पास, सी की वैल्यू हमारे पास इतनी है, ट्वाइस वाई plus ten equal to one eighty degree. ये होगी, ये हमारी सी की वैल्यू होगा। इसको हम सॉल्व करेंगे, उसके बाद सेकंड इक्वेशन हम उसके बाद हम तो इसको हम यहाँ पे ए की वैल्यू पुट कर दी, ए की वैल्यू ये होगी और सी की वैल्यू यहाँ पे होगी। इसके बाद हम इसको सॉल्व तो कितना बन जाएगा, ये ट्वाइस एक्स वैसा ही लिख देते हैं यहाँ पे, इस ये भी हम वैसा ही कर देते हैं, ये twice x plus twice y, ये कितना हो गया फोर और प्लस कितना फोर्टीन हो गया, plus fourteen is equal to कितना हो गया यहाँ पे वन एटी। उसके बाद हम इसको इस साइड पे लेके चलते हैं, कितना जाएगा twice x plus twice y is equal to one eighty minus forty, इतना हो गया। चलो इसको सब्ट्रैक्शन कर देते हैं हम, इसका सब्ट्रैक्शन कितना होगा इसका, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं twice x plus twice y equal to कितना सब्ट्रैक्शन होगा, तो इसका सब्ट्रैक्शन हम कर लेते हैं, इसका सब्ट्रैक्शन होगा इसका वन सिक्स सिक्स, इतना सब्ट्रैक्शन हो गया। तो twice x plus twice y, इसका सब्ट्रैक्शन करेंगे तो कितना हो जाएगा वन सिक्स सिक्स, इतना सब्ट्रैक्शन होगा। यहाँ से टू कॉमन निकालता है हम, टू से भी कॉमन कर निकाल लेते हैं यहाँ पे, तो टू कितना आएगा, टू कॉमन निकाले तो कितना होगा यहाँ पे, तो अपनी जगह पे टू कॉमन निकालते x plus y equal to one six six, तो कितना होगा यहाँ पे, हम इसको इधर पर सॉल्व कर लेते हैं तो यह बन जाएगा x plus y equal to one six six upon two, that is the x plus y equal to कितना होगा ये, ये बन जाएगा एट और थ्री, तो इक्वेशन नंबर वन, तो ये हमारा इक्वेशन नंबर फर्स्ट आ गया, ये फर्स्ट इक्वेशन हमारा मिल गया। हमने angle A plus angle C लिया, तो अब हम एंगल बी और एंगल डी लेंगे और उसको भी उसी की तरह से सॉल्व करेंगे। इसको मैं हटा देता हूँ अभी, एंगल बी और एंगल डी ये भी लिखेंगे हम यहाँ पे। तो फर्स्ट हमारा ए एंगल बी और एंगल डी, ये अपोजिट एंगल्स है ये वाले, तो angle B plus angle D is equal to कितना होता है यहाँ पे 180 डिग्री होता है। चलो इसके बाद बी के वाले पुट करेंगे, बी के वाले कितने हमारे पास इतनी है, वाई प्लस थ्री, तो y plus three plus D की वैल्यू कितनी है हमारे पास, डी की वैल्यू है four x, four x minus five equal to one eighty degree. चलो हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम एक्स को लिखेंगे यहाँ पे, ये नंबर कितना हो जाएगा, ये फोर एक्स होगा, यहाँ पे वाई है तो वाई प्लस वाई, अब इसको क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे, ये वाला ये प्लस है और ये माइनस है, कितना बचेगा यहाँ पे माइनस टू होगा इक्वल टू वन एटी degree, इतना होगा। अब इस नंबर को इस साइड लेके जाएंगे तो कितना होगा, ये बन जाएगा four x plus y equal to one eighty, यहाँ पे माइनस है तो ये बन जाएगा प्लस इतना हो जाएगा, ठीक है, सॉल्व करके कितना हो जाएगा four x plus y equal to one hundred eighty, this is the equation number two. तो ये हमारा सेकंड इक्वेशन हो गया ये वाला।
तो यहाँ तक हमारा समझ में आ गया। हमने फ़र्स्ट इक्वेशन को फ़र्स्ट इक्वेशन हमने निकाल लिया है, सेकंड इक्वेशन भी हमने निकाल लिया। अभी हम इस दोनों इक्वेशन को सॉल्व करेंगे। अब इस दोनों इक्वेशन को हम सॉल्व करेंगे। आप चाहे तो इसे क्रामर मेथड से सॉल्व कर सकते हैं, एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व कर सकते हैं या सब्स्टिट्यूशन मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। आप किसी भी मेथड से सॉल्व कर सकते हैं, बहुत आसान है ये। तो सबसे पहले हमको जो आसान लगता है, हमको एलिमिनेशन मेथड सबसे आसान लगता है, तो हम सबसे एलिमिनेशन पर, तो आप इस दो इक्वेशन हमको मिले, इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू मिले। फिर इसी दो इक्वेशन को आप किसी भी मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। किसी भी मेथड से मतलब आप क्रामर यूज, क्रामर यूज कर सकते हैं, सब्स्टिट्यूशन मेथड यूज कर सकते हैं या एलिमिनेशन मेथड यूज कर सकते हैं। हम स्पेशली यहाँ पे एलिमिनेशन मेथड का यूज करेंगे। तो चलो, चलो हम सॉल्व करते हैं सबसे ऐसे। तो क्या होगा यहाँ पे, इसका कोएफिशिएंट चेक कर, इसका कोई एक्स का कोएफिशिएंट कितना है, फोर है, यहाँ पे कितना है, वन है। चलो इतना हो गया। यहाँ पे कोएफिशिएंट वन है, यहाँ पे कोएफिशिएंट वन, मतलब हमारे लिए y को एलिमिनेशन करना बहुत आसान होगा क्योंकि उसका कोएफिशिएंट कैसा है, सेम है। और इसका साइन चेक कर लीजिए, इसका साइन चेक कर लीजिए, दोनों का साइन सेम सेम होता है तो हम क्या करते हैं, सब्ट्रैक्शन करते हैं। चलो हम सब्ट्रैक्शन कर लेते हैं। तो equation one, equation one minus equation number two, इतना हमने लिख दिया। यहाँ पे भी वैसा ही लिख देते हैं, यहाँ पे कितना होगा, तो x plus y equal to eighty three minus, यहाँ पे माइनस कर दिया मैंने क्योंकि हमारा equation one minus equation two कितना होगा यहाँ पे, यहाँ पे होगा four x plus y equal to one hundred eighty two. इसको हम सॉल्व करेंगे अभी इस तरह से। अभी इसको यहाँ पे माइनस कर दिया हमने, तो इसका मतलब है कि पूरे के पूरे नीचे के जो नंबर्स है उसके साइन चेंज होते हैं, तो इसका भी साइन चेंज होगा, यहाँ पे माइनस आएगा, यहाँ पे साइन कौन सा है, प्लस है, तो इसका साइन कौन सा होगा, माइनस होगा, इसका साइन कौन सा है, प्लस है, इसका भी साइन ऑलरेडी माइनस होगा। अब देखो क्या होगा, इसका साइन प्लस है, इसका साइन माइनस है, मतलब ये क्या होगा, ये डायरेक्ट जीरो हो जाएगा। यहाँ पे कर देता हूँ मैं, जीरो लिखता नहीं लेकिन कर दिया मैंने, जीरो हो गया। अब यहाँ पे चेक कर लीजिए, यहाँ पे कितना नंबर है, वन है, यहाँ पे वन होगा और यहाँ पे इसका साइन कौन सा है, माइनस है, मतलब कितना बचा, यहाँ पे सबसे पहले साइन को चेक कर लेना, सबसे नंबर कौन सा बड़ा है यहाँ पे, ये नंबर बड़ा है कि उसका साइन कितना है, माइनस, माइनस कर दीजिए। अभी फोर में से वन चला गया, कितना बचा यहाँ पे, थ्री बचा, और कितना यहाँ पे एक्स, इतना हो गया। अब ये तो जीरो हो गया, अभी इसको सॉल्व कर लेते हैं, यहाँ पे देख लीजिए कितना हुआ, तो यहाँ पे कितना है, वन हंड्रेड एटी थ्री है। अब सबसे पहले ये नंबर बड़ा है या ये नंबर बड़ा है, इसका साइन देख लीजिए, यहाँ पे पॉजिटिव है, इसका साइन कौन सा है, नेगेटिव। तो सबसे बड़े नंबर का साइन यहाँ पे लिख दीजिए पहले, तो ये नंबर बड़ा है, इसका साइन कौन सा आएगा, माइनस आएगा। अभी 182 में से 83 चले गए, कितने बचे यहाँ पे, तो यहाँ पे बहुत सिंपल बचे हैं, यहाँ पे कितने बचे, 99 बचे यहाँ पे। इतना समझ में आ गया आपको। चलो यहाँ पे 99 बचे, माइनस 99 बचे। अभी हम यहाँ से x के वैल्यू निकाल लेंगे, तो x equal to minus ninety nine upon कितना आएगा यहाँ पे, माइनस थ्री आएगा, तो माइनस थ्री। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं इस, इस साइड पर, हमारे पास आंसर कितना है? अभी ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा। और थ्री से थ्री डिवाइड हम करेंगे तो कितना बचेगा यहाँ पे? यहाँ पे आंसर आएगा x is equal to three three degree. तो ये हो गया हमारा आंसर। मतलब हमको x की वैल्यू हमको मिल गई। X कितना आया हमारा? यहाँ से थ्री से डिवाइड करेंगे तो x आया हमारा थर्टी थ्री डिग्री। अभी थर्टी थ्री डिग्री x की वैल्यू आ चुकी है। अभी हम x की वैल्यू की हेल्प से y की वैल्यू निकालेंगे। आप चाहे तो इक्वेशन वन में इसकी वैल्यू पुट कर सकते हैं या इक्वेशन नंबर टू में पुट कर सकते हैं। आप किसी भी इक्वेशन में x की वैल्यू पुट कर दीजिए और उसका आंसर निकाल। चलो हम यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं अभी। Put put x is equal to thirty three degree in equation. कौन सा इक्वेशन आप चाहे आप किसी भी इक्वेशन में सॉल्व कर सकते हैं। तो हम फर्स्ट इक्वेशन हम लेंगे तो इक्वेशन नंबर वन, हम इक्वेशन नंबर वन को सॉल्व करेंगे। मतलब सबसे पहले इक्वेशन नंबर वन लिखेंगे, उसके बाद उसके वैल्यू पुट करेंगे। इक्वेशन नंबर वन कौन सा हमारा ये वाला है, तो x plus y equal to eighty three degree इतना आ गया। इसमें हम x की वैल्यू पुट करेंगे, ये वाली वैल्यू पुट करके कितना है हमारे पास थर्टी थ्री है, तो thirty three degree plus y is equal to eighty three degree. अभी हम इसको इस नंबर को इस साइड लेके जाएंगे तो हमारे पास y की वैल्यू मिलेगी, तो y इक्वल टू कितना होगा eighty three degree minus thirty three degree. कितना आंसर आया इसका? इसका आंसर आया फिफ्टी, फिफ्टी डिग्री। तो y की वैल्यू हमको मिल गई है फिफ्टी डिग्री। X की वैल्यू मिली थी हमको थर्टी थ्री डिग्री और y की वैल्यू मिली हमको फिफ्टी डिग्री। अब हम x की वैल्यू और y की वैल्यू के हेल्प से एक angle A, angle B, angle C और एंगल डी निकालेंगे। मैं इसको हटा देता हूं। तो ये क्या होगा हमारे पास, तो हमको x की वैल्यू मिल चुकी है, y की भी वैल्यू मिल चुकी है। अब हम क्या करेंगे, एंगल निकालेंगे। एंगल तो सबसे पहले एंगल कौन सा निकालेंगे, ए को। तो हमारा ए एंगल था, एंगल ये था हमारा twice x plus four degree, इतना था हमारा। अब हम इस इक्वेशन में मतलब इस एंगल में वैल्यू पुट करेंगे, x की वैल्यू पुट करेंगे और एंगल ए निकल जाएगा हमारा। कितना आएगा यहाँ पे, मान लीजिए यहाँ पे ये टू है इन टू, एक्स की वैल्यू कितनी है हमारे पास थर्टी थ्री डिग्री है, तो थर्टी थ्री यहाँ पे पुट कर देंगे और यहाँ पे प्लस फोर कितना हो गया हमारे पास, ये बन जाएगा सिक्सटी सिक्स प्लस फोर कितना हो गया, ये बन गया हमारा और सेवेंटी डिग्री। तो angle A is equal to seventy degree हो गया। इस तरह से एंगल ए हमको मिल गया। ठीक उसी तरह से एंगल बी भी निकाल लेते हैं हम, तो एंगल ए यहाँ पे कंप्लीट हो गया। एंगल बी, एंगल बी कितना होगा, एंगल बी कितना दिया हमको, y plus three degree एंगल बी कितना दिया है? Angle B y plus three whole degree दिया है हमको तो इसका वैल्यू पुट कर देते हैं हम यहाँ पे। तो y की वैल्यू कितनी है हमारे पास? Y की वैल्यू हमें आई है फिफ्टी डिग्री तो फिफ्टी प्लस थ्री डिग्री कितना हुआ? ये बन गया फिफ्टी थ्री डिग्री तो ये हो गया हमारी एंगल बी की वैल्यू। इस तरह से एंगल ए निकल गया, एंगल बी निकल गया। उसके बाद हम एंगल निकालेंगे, एंगल सी निकालेंगे। इसको मैं हटा देता हूँ अभी, इसको मैं हटा देता हूँ। तो एंगल सी कितना आएगा हमारे पास? तो एंगल एंगल सी आएगा हमारे पास। एंगल सी दिया हमको ट्वाइस वाई प्लस टेन इतना दिया है। इसमें वैल्यू पुट कर देता हूँ मैं, तो ये बन जाएगा हमारा टू इंटू वाई की वैल्यू कितनी दी है हमको? फिफ्टी दी है, तो फिफ्टी हो मैं यहाँ पे पुट कर देता हूँ फिफ्टी प्लस टेन डिग्री कितना हुआ ये? Fifty plus fifty plus two कितना होता? हंड्रेड हुआ। हंड्रेड प्लस टेन कितना हुआ? ये बन जाएगा one hundred degree, one hundred ten degree. इतना आपको समझ में आ गया। उसके बाद निकालेंगे हम एंगल, तो ये हो गया हमारा एंगल सी हो गया। मैं इसको हटा देता हूँ। तो एंगल डी, एंगल डी कितना है हमारे पास? तो एंगल डी है four x minus five degree. X की वैल्यू कितनी है हमारे पास? एक्स की वैल्यू है हमारे पास thirty three degree minus five. चलो अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब कितना बन जाएगा? तो ये बन जाएगा ट्वेल्व, वन कैरी तो ट्वेल्व थर्टी टू इतना हो गया, माइनस फाइव, माइनस फाइव। अब इसका सब्ट्रैक्शन करेंगे, कितना हो जाएगा? ये बन जाएगा one one twenty seven degree. तो एंगल डी हमारा इतना निकल गया। अब एंगल ए हो गया इतना, कितना एंगल ये। अब आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे एंगल ये निकल गया, एंगल बी भी निकल गया, एंगल सी भी निकल गया और एंगल डी भी निकल गया। इसके अपोजिट एंगल की अगर आप एडिशन करोगे तो आपको 180 डिग्री मिलेगी। तो इस तरह से हमको साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का प्रॉब्लम सॉल्व करना। I hope आपको ये कंसेप्ट बहुत अच्छी तरह से समझ में आया होगा। फिर भी आपको कोई डाउट्स है, क्यूरी है तो आप मुझे ज़रूर बता सकते हैं।